हेलो स्टूडेंट्स, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे Money Market के डेफिनेशंस और Features के बारे में। क्या होता है Money Market? The Money Market is a market for short term debt instrument whose period of maturity is up to one year. It is a segment of financial market. तो Money Market financial market का एक पार्ट होता है जहाँ पे हमारा पूरा, अ, जो भी हम मनी का यहाँ पे बोरोविंग करते हैं वो शॉर्ट टर्म डेप्थ के लिए करते हैं। मतलब हमें अगर, अ, कम समय के लिए, मतलब एक साल के अंदर के लिए या फिर दो महीना चार महीना के लिए अगर हमें पे, अ, कुछ अमाउंट चाहिए अपने बिजनेस में यूज़ करने के लिए, तो हम क्या करेंगे, Money Market से उसको बोरो करेंगे। तो Money Market हमें हेल्प करता है शॉर्ट टर्म डेप्थ इंस्ट्रूमेंट को लेके। अगर हमें शॉर्ट टर्म के लिए उधार चाहिए तो हम जाएँगे Money Market के लिए। मैक्सिमम टाइम इसका वन ईयर होता है और मिनिमम आप कुछ भी कर सकते हैं, जब भी आप चाहें पैसा वापस कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम वन ईयर है। वन ईयर से ज़्यादा का इंस्ट्रूमेंट Money Market में नहीं होता है। तो यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं Money Market में और पैसा विड्रॉ भी कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए। नेक्स्ट आते हैं Features of Money Market. It is a market for the short term fund. तो ये शॉर्ट टर्म फंड के लिए होता है, अप टू वन ईयर के लिए। Its main participants are institutional investors. तो जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, जो, अ, प्रॉपर इंस्टीट्यूट्स होते हैं, जिनका काम ही होता है, अ, सिक्योरिटीज़ में, शेयर्स में पैसा इन्वेस्ट करना, वो सब ज़्यादातर जो उनके पास शॉर्ट टर्म फंड होता है वो Money Market में इन्वेस्ट करते हैं। करने को तो इंडिविजुअल इन्वेस्टर भी कर सकता है इन्वेस्ट, लेकिन इसमें ज़्यादातर आपको दिखेंगे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टर्स, अ, क्योंकि इसमें huge amount of money invest करते हैं और उसमें वो रिटर्न लेते हैं। Since the cost of securities may be high, the investment in the money market required huge amount outlay. क्योंकि जब आप, अ, इन्वेस्ट करने जाते हो Money Market में तो एक, अ, इन्वेस्टमेंट बहुत, अ, बड़ा होता है, ठीक है, तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट हाई होता है, तो इसीलिए इंडिविजुअल इन्वेस्टर इसमें कम मिलते हैं, ज़्यादातर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स मिलते हैं जिनके पास खूब सारा पैसा होता है और वो इन्वेस्ट करते हैं। तो इनके पास पैसा कहाँ से आता है? तो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो होते हैं वो बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स से पैसे लेते हैं और फिर आगे इन्वेस्ट करते हैं, और जो उनको रिटर्न मिलता है उसमें कुछ अपना ब्रोकरेज चार्ज करके वो रिटर्न अपने इन्वेस्टर्स को दे देते हैं। तो जो, अ, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं वही ज़्यादातर Money Market में इन्वेस्ट करते हैं।
नेक्स्ट है the instrument in the money market carry low risk as expected return is low then. तो Money Market में पैसा ज़्यादा सेफ रहता है, आपका पैसा डूब नहीं सकता, ठीक है। तो इसमें रिटर्न भी कम होता है क्योंकि यहाँ लो रिस्क है तो लो रिटर्न है। तो यहाँ पे वही पैसा इन्वेस्टर्स या फिर इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स लगाते हैं जिस पैसे पे वो रिस्क नहीं ले सकते। मतलब जो पैसा उनको शॉर्ट टर्म में वापस करना है अपने इन्वेस्टर्स को, या फिर जो पैसा वो लॉन्ग टर्म के लिए नहीं छोड़ सकते, वही पैसा केवल वो Money Market में इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि इसमें रिस्क लो होता है और रिटर्न भी लो होता है। Thank you students.